So welcome back to your own channel Dream Dose. Hardly it will take two to five minute, दो से पाँच मिनट का ये वीडियो है, अंत तक देखना है, ठीक है। अगर आप ये एग्जाम निकालना चाह रहे हो और अगर मुझे फॉलो करते आ रहे हो शुरू से, ये वीडियो अंत तक देखना है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है, मैक्सिमम लोग अभी क्या कर रहे होगे आप लोग कि सर मैं क्या पढ़ूँ कि मेरा सिलेक्शन हो जाए, थोड़ा गाइड कीजिए। आप किसी का वीडियो देख रहे होगे, let me tell you guys, ये बहुत बड़ा मिस्टेक है आपका। सबसे पहले अपने ऊपर आप ट्रस्ट करो कि आज तक आपने जो पढ़ा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए, ठीक है, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो। आप ये ट्रस्ट करो, ठीक है, आप ये ट्रस्ट करो कि आपने आज तक जो पढ़ा है, ठीक है, या कहीं से भी पढ़ा है, वो इनफ है इस एग्जाम को निकालने के लिए। और मैं लिख के दे रहा हूं, अगर आप मुझसे शुरू से फॉलो करते आ रहे हो, इनफ है आपने जो भी पढ़ा है। उसका बेस्ट एग्जाम्पल मैं ये दूंगा, अगर मैं daroga mains का जो दो भी पहले एक्साइज का चाहे जो भी पेपर हुआ है, अगर आप उसको उठाओगे, ठीक है, अभी मैं मतलब अगर आपने पहले नहीं भी उठाया होता, ईजिली आप 75 प्लस स्कोर कर सकते हो, जिस तरीके से मैंने चीज़ों को बताया था। आपने अगर इस टाइम फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो आपने देखा है, कोई बात नहीं है, बस इतना आप याद रखना कि आपने जो भी पढ़ा है, जहां से भी पढ़ा है, वो इनफ है आपको एग्जाम निकालने के लिए। तो सर अब क्या करें, बस एक चीज आपको करना है, अपने ऊपर आप ट्रस्ट करो कि आपने आज तक जितना पढ़ा है वो इनफ है, बस आप उसको रिवीजन कर लो। मैं लिख के देता हूं, जैसे आप एग्जाम दे के निकलोगे, आप मुझे मैसेज करोगे कि सर आपने जो बोला था वो सच था, ठीक है। आप बस इतना कर लो कि आपने जो पढ़ा है और आपके पास जो नोट्स है, आप उसको बार बार रिवीजन कीजिए। प्लस जो मैंने आपको बताया था कि आपको मैक्सिमम चार क्वेश्चंस हर दिन लगाने हैं, चार सौ नहीं हो रहे तो तीन सौ लगाइए, क्योंकि मैंने ये भी बताया था कि आपको नोट्स भी रिवीजन करने हैं, ठीक है। प्रॉपर नोट्स जो आपके पास है, और जो इनके पास नोट्स नहीं है, मतलब जैसे भी आपने पढ़ा है, ठीक है, उसको आप फॉलो कीजिए, that's enough to crack this exam, ठीक है। दूसरा पॉइंट, पहला याद रखना, अपने ऊपर आपको ट्रस्ट करना है, ठीक है। आपने जो आज तक पढ़ा है उसको ही पढ़ना है। मैं फिर से बता रहा हूं, अगर आप उस चीज को फॉलो नहीं करोगे, नई चीज करोगे, तो आपने जो पढ़ा है आज तक वो सब बेकार हो जाएगा, ठीक है। और मैं एक चीज और बता दूं, अगर आप सही से पढ़ते हो ना, रिवीजन करते हो ना, ये जो आपका जितना भी दिन बचा हो ये कम है, बट आप इतना रिवीजन कर लोगे कि आपका ये एग्जाम निकल जाएगा। बहुत सारे पेपर्स हैं, ठीक है, पेपर्स इन the sense बहुत सारे सब्जेक्ट है, तो हर सब्जेक्ट को पहले भी मैं बता चुका हूँ, अच्छे से पढ़ना है। नोट्स जो है आपके पास, चाहे आप बुक से पढ़ते हो, किसी बुक से, उसको पढ़ना है, ठीक है। और क्वेश्चंस मैक्सिमम लगाने हैं। पूरा दिन को दो पार्ट में डिवाइड करना है, पढ़ना है एक तरफ जो आपके पास नोट्स है या बुक्स है जो आप पहले पढ़ चुके, नया नहीं पढ़ना है, और उसके बाद आपको क्वेश्चंस लगाने। दूसरा पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट, मैक्सिमम लोग बोल रहे हैं कि सर भूल रहे, इट्स ए कॉमन थिंग, ठीक है। हम लोग कंप्यूटर नहीं है कि एक बार सेव कर दिया तो सेव ही रहेगा, ठीक है। ये एक सिंपल हमारा ब्रेन होता है ना, ऊपर से अगर डालोगे तो नीचे से निकलता जाता है, बट इसका मेन ये क्या है कि हम इसको कैसे हमेशा के लिए रिटेन करके रख सकते हैं, वो है रिवीजन। फिर से बात वही आती है, नीचे से वो निकलेगा, ठीक है। एक मान लो नारियल का अगर ये है, ऊपर से अगर डालते हो तो नीचे से जो छेदा होता है ना नारियल में, जो आ, जलेबी बनाने में यूज़ करते हो, नीचे से निकलेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि परमानेंट सेव होगा, बट इसका सिंपल सा फंडा है, आपको रिवीजन करना है, ठीक है। तो रिवीजन करोगे तो ये नहीं होगा, बट स्टिल एक चीज़ जो होगा आपके अंदर वो मिक्सिंग होगा। अगर आपने पढ़ा है तभी ये उनके लिए जो पढ़े हैं, ठीक है, जो पढ़े ही नहीं उनके लिए कुछ आ, मतलब उनको समझ में नहीं आएगा। एक चीज़ और होगा आपके साथ कि चीज़ें मिक्स होगी, इन द सेंस डेट जितने भी आपने याद किया, कुछ भी जो फैक्ट्स है वो मिक्स होंगे, ठीक है। लगेंगे कि मैं इसका आंसर भूल रहा हूँ या इसका उसमें मिक्स हो गया, नो नीड टू वरी, ठीक है। ये सबके साथ होता है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, एग्जाम में जब आपके पास ऑप्शन होगा आप आंसर करेक्ट मार्क के आओगे। बट एक चीज़ और करना, जो डेट्स है इंपॉर्टेंट डेट्स है, मैंने पहले भी बताया था कि उसको आप एक सेपरेट बुक मेंटेन करो, ठीक है। तो इसके लिए घबराना नहीं कि सर मैं भूल रहा हूँ या मेरे दिमाग में चीज़ें मिक्स हो रही है, इट्स ए कॉमन थिंग, ठीक है। हर एक नॉर्मल आदमी के साथ ऐसा चीज़ होता है। बट अगर रिवीजन करते हो, मैं फिर से बता रहा हूँ, जो पहला पॉइंट मैंने बताया था, अपने ऊपर आपको ट्रस्ट करना है। दूसरा चीज़ मैक्सिमम क्वेश्चंस लगाने और जो आपने पढ़ा है आज तक वही पढ़ना है। तीसरा चीज़, अगर आप यूट्यूब फॉलो करते हो, लिमिटेड फॉलो करना है आप, ठीक है। जो आपने पढ़ लिया बस, आप ये मत सोचो कि अगर कोई Practice Set डाल रहा है, ठीक है, तो आप उसको ही आप Practice Set वीडियो से करोगे, it's not a good thing. बहुत सारे मैंने यूट्यूबर में, मतलब मैं खुद जब क्वेश्चंस देखता हूँ तो बहुत सारे क्वेश्चंस गलत निकल जाते हैं, ठीक है। तो ये एक ऐसा टाइम है कि आप ऑथेंटिक फॉलो करो। ऑथेंटिक मतलब क्या, आप अपना नोट्स फॉलो करो, ठीक है। क्योंकि जितने भी बड़े यूट्यूबर हैं, मैं हमेशा पोस्ट में डालते ही रहता हूँ, हर कोई गलत करता है, ठीक है, चाहे कुछ भी हो, ठीक है। बट कुछ आ, अच्छे भी हैं, जैसे स्टडी फॉर सिविल सर्विस हो गया, उनका जब गलत होता है तो एटलीस्ट वो पिन कर देता है, पर बाकी लोग पिन नहीं करते हैं। तो एक क्वेश्चन आप सबको पता है, आप बाहर हो सकते हो, तो मेक श्योर ऑथेंटिक पढ़ें, ठीक है, इस चीज़ के लिए। तो दोनों जो भी चीज़ मैंने बताया, मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप इजीली एग्जाम निकाल ले जाओगे। बस इतना करना है आपको, अपने ऊपर आपको ट्रस्ट रखना है, ठीक है। आपके जो नोट्स हैं बस उसको पढ़ना है, मैक्सिमम क्वेश्चंस लगाने हैं, जो भी आपके पास बुक्स है या जहां से भी आप क्वेश्चंस लगाते हो या किसी कोचिंग में हो, कहीं से भी, इतना करो। माइंड डाइवर्ट मत करना। मैं फिर से बोल रहा हूँ कि ये पढ़ लेता हूँ चाहे वो पढ़ लेता हूँ, और यूट्यूब का लिमिटेड यूज़ करो। मैंने पूरा का पूरा वीडियो डालना ही बंद कर दिया, आप फुल्ली फोकस होके पढ़िए, ठीक है। I don't think कि कुछ भी डाउट होगा, ठीक है, बट मैं यही कहूँगा, देखो मैं ये नहीं कहता कि ये आसान है, ठीक है। मैंने आज यही अपडेट भी किया था आप लोगों को, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये आसान है, ठीक है, और आसान होता तो आखिर सब लोग कर भी लेते, ठीक है, बट मैं ये श्योर से कर सकता हूँ, ठीक है, कि ये चीज़ आप कर सकते हो, ठीक है। ये आसान नहीं है बट ये आप कर सकते हो। और मैं बहुत लोगों को जानता हूँ, मैं उनके लिए यह भी कह सकता हूँ कि वो शायद श्योर ना हो कि वो एग्ज़ाम निकाल लेंगे, पर मैं उनके लिए श्योर हूँ कि वो एग्ज़ाम ये निकाल रहे, क्योंकि मैंने उनको देखा है और उस लेवल से वो पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये आसान नहीं है, बट मैं फिर से कहता हूँ ये आप कर सकते हो। सो जय हिंद।